दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने फ़ोन में purana wala keyboard kaise वापस ला सकते हैं। अगर आपसे गलती से आपके फ़ोन का कीबोर्ड जो है वो चेंज हो गया है, बदल गया है, आप पुराना वाला वापस लाना चाहते हैं तो क्या करेंगे। इसके लिए आप चले जाइए अपने फ़ोन की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने पर आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पर आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करना है और जब आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आपको एक ऑप्शन दिखेगा, ये वाला एडिशनल सेटिंग्स का। आप इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करेंगे तो आपको एक ऑप्शन दिखेगा लैंग्वेजेस एंड इनपुट का। आप इस पर क्लिक कर लीजिए। इस पर क्लिक करते ही आपको मिलेगा नया इंटरफेस। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा मैनेज कीबोर्ड्स का। आप इस पर क्लिक करिए। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस आएंगे। तो आपके में पहले कौन सा कीबोर्ड लगा था, जो भी लगा था, अगर वहाँ यहाँ पे वो बंद है तो आप उसको ऑन कर लीजिए। फॉर एग्जांपल, अगर आपके में जी बोर्ड पहले लगा था और अब आपको वही लगाना है, गलती से आपसे हट गया, तो आप सिंपली यहाँ पे अगर ऑफ है आपके में तो इसको आप ऑन कर लीजिए। ठीक है, क्लिक करेंगे ऑन हो जाएगा। या फिर पहले आपके में कोई और कीबोर्ड लगा था, वो ऑफ है, अब कोई और लग गया, तो आप उसको क्लिक करके यहाँ पे ऑन कर लीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल जैसे कि हमने ऑन कर दिया। अब उसके बाद आप बैक कर लीजिए और बैक करने के बाद यहाँ करंट कीबोर्ड पे क्लिक करिए और जो भी कीबोर्ड पहले लगा था आप उसको सेलेक्ट कर लीजिए क्लिक करके, और जैसे ही सेलेक्ट कर लेंगे वो वाला कीबोर्ड आपके में लग जाएगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोज़ देखने के लिए।